Hello everyone, welcome to the student channel. और इस video में हम बात करने वाले हैं कि ALP Technician की प्रिपरेशन स्ट्रेटजी हमारी क्या होनी चाहिए। जो भी भविष्य में जब भी इसका वैकेंसी आता है तो उस समय आपको कैसे एग्ज़ाम देना चाहिए, उसके लिए अभी से क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। इस video में मैं उन पॉइंट पे ज़्यादा फोकस करने वाला हूँ जो लोग अभी बिगिनर हैं, जो लोग अभी स्टार्ट करना चाहते हैं प्रिपरेशन। एकदम बेसिक से मैं बताना चाहता हूँ कि कैसे आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, कौन सी बेसिक चीज़ें हैं जिस पे आपको ध्यान देना है, कौन सा बुक आपको स्टार्टिंग में भी ले लेना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे आप तैयारी अपनी आगे बढ़ाएंगे आप अधिक से अधिक बुक परचेज करने लगेंगे, लेकिन किस चीज़ से शुरुआत करनी है हमें, बस वही जो है कई लोगों को नहीं पता रहता है। Instagram पे या फिर कमेंट सेक्शन में बहुत से मैसेज आते रहते हैं कि क्या कैसे मैं स्टार्ट करूं। कुछ लोग नाइन्थ में, कुछ लोग टेंथ में, कुछ लोग आईटीआई स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ लोग आईटीआई अभी अभी कंप्लीट हुआ है, कुछ लोग अभी एलिजिबल हुए हैं। तो बहुत से ऐसे Student हैं जो चैनल से जुड़े हुए हैं और इस तरह के बहुत से सवाल आ रहे थे कि कैसे हम लोग स्टार्ट करें, क्योंकि बहुत से लोग हैं जिनका सपना है ALP बनना, Railway में आना। तो इस video के माध्यम से मैं एकदम स्टार्टिंग पॉइंट से बताने वाला हूं कि कैसे आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए और एकदम बेसिक से क्या करेंगे आप, तो धीरे-धीरे वही प्रक्रिया आप फॉलो करते रहिए और आपका जो है सिलेक्शन तक पूरा सिलेबस एकदम आराम से कंप्लीट हो जाएगा और आपको कुछ भी ज़्यादा एक्स्ट्रा या फिर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। धीरे-धीरे आप प्रिपरेशन करते रहेंगे तो आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है कि नो अबाउट सिलेबस। इसका मतलब ये है कि सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है और सर्च करना है कि ALP Technician का जो सिलेबस होता है उसको डाउनलोड कर लीजिए। C E N, C E N 2018 में जो वैकेंसी निकली थी उसकी नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए। उसमें मैक्सिमम डाउट आपके वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, मेडिकल से रिलेटेड, एलिजिबिलिटी से रिलेटेड, क्योंकि बहुत से लोग एलिजिबिलिटी को लेकर के भी क्वेश्चन पूछते रहते हैं कमेंट में। तो वो लोग वहाँ से जा कर के उस नोटिफिकेशन में पूरा डिटेल में पढ़ लीजिए, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। आप मैक्सिमम आधे घंटे का समय देंगे तो आप पूरा जो है पढ़ ले जाएंगे, उसको समझ भी लेंगे। तो उसमें जो है सिलेबस दिया हुआ है, पूरा जो है ALP Technician का जो भी सिलेबस आता है सी बी टी वन और सी बी टी टू में दोनों सिलेबस उसमें दिए हुए हैं। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान देना है कि सी बी टी टू का आपको टारगेट लेकर के चलना है। जब भी आप प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे तो सी बी टी वन को टारगेट लेकर के नहीं चलना है आपको, क्योंकि सी बी टी वन का सिलेबस जो है सी बी टी टू में इंक्लूडेड है। तो सी बी टी वन के लिए कुछ भी एक्स्ट्रा ऐसा नहीं पढ़ना है जो सी बी टी टू में ना हो। आपको ध्यान देना है कि सी बी टी वन का पूरा सिलेबस सी बी टी टू में इंक्लूडेड है, तो आपको सी बी टी टू पे फोकस करना है, ना कि सी बी टी वन पे। तो इन्हीं दो पॉइंट पे हम फोकस करने वाले हैं। तीसरा जो है साइको एग्जाम है, इसकी तैयारी मुश्किल से मुझे लगता है 10 से 15 दिन में कंप्लीट हो जाती है और सभी लोग इसमें निपुण हो जाते हैं और मैक्सिमम लोग का इसमें निकल जाता है। लेकिन इसमें जो छोटी गलतियां कर जाते हैं उन्हीं लोग का जो है इसमें सिलेक्शन नहीं रह पाता है और हो पाता है। और होता क्या है कि जब भी साइको का एग्ज़ाम देते हैं, अगर आप ये एग्ज़ाम नहीं क्लियर करते हैं तो सी बी टी टू का मार्क्स आपके लिए मायने नहीं रखता है। अगर आप Technician का कट ऑफ पार कर ले आते हैं तो Technician में आपका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन अगर आपको ALP बनना है तो जाहिर सी बात है साइको का एग्ज़ाम आपको पास करना ही पड़ेगा। तो तीसरा और चौथे पॉइंट पे हम बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि तीसरे और चौथे पॉइंट से से रिलेटेड वीडियो बहुत सारे मैंने चैनल पे बनाए हुए हैं। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो साइको एग्जाम के जितने भी बैटरी टेस्ट आते हैं उनका पूरा मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है और सारे बैटरी टेस्ट मैंने उसमें बताए हैं। कहीं से आपको जो है अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पूरा प्लेलिस्ट आप देख लेंगे, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं उससे ज़्यादा पढ़ना है और आपकी पूरी स्ट्रेटजी भी वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। तो वो वीडियो आप चाहें तो देख सकते हैं। मेडिकल से रिलेटेड मैंने पूरा बनाया हुआ है, कैसे मेरा मेडिकल हुआ था और कैसे प्रक्रिया रहती है मेडिकल की, कौन-कौन सी चीज़ें चेक की जाती हैं और क्या उसका क्राइटेरिया रहता है। तो ये दोनों वीडियो आप जाके जो है प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। चलिए उन दोनों पॉइंट को छोड़ते हैं, सिर्फ हम इस वीडियो में पहले और दूसरे पॉइंट पे फोकस करने वाले हैं। सबसे पहला आप सिलेबस जान जाइए, उसको करना क्या है, सिलेबस को आपको लिख लेना है, कहीं पे एक पन्ने पे लिख लेना है, इसमें समय लगता है। तो जाहिर सी बात है आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो कुछ पॉइंट को आपको ध्यान देना है, तो आपको सिलेबस क्या करना है, पहले लिख लेना है। अब आपके दिमाग में आएगा कि सिलेबस तो मैंने लिख लिया है, अब कौन-कौन सी बुक मैं खरीदूँ या फिर कौन-कौन सी बुक से पढ़ाई स्टार्ट करूँ। तो सबसे पहले आप क्या करिए, आपके पास एक लूसेंट होना चाहिए, चाहे तो आप हिंदी में ले सकते हैं और इंग्लिश में ले सकते हैं, जैसा भी आपका लैंग्वेज हो और जिसमें आप कंफर्टेबल फील करते हो। तो लूसेंट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। दूसरा, previous year paper, previous year paper का आपके पास सॉल्व्ड बुक होनी चाहिए। अब ये किसी भी पब्लिकेशन का आप ले सकते हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन भी आता है। इसके अलावा अरिहंत भी है, घटना चक्र है। तो आप चाहें तो जो भी आप पब्लिकेशन यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें प्रीवियस ईयर पेपर जब शॉप पे आ जाकर मांगेंगे तो वो आप ले सकते हैं वहाँ पे। ये आपके पास होना ज़रूर होना चाहिए। उसके बाद से टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का यूज़ करके आप टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, वो आप एक बार रख लीजिए। लेकिन अभी टेस्ट सीरीज को आप स्किप करिए क्योंकि अभी आपको इसकी ज़रूरत तुरंत नहीं पड़ने वाली है। उसके बाद से कई लोग मैथ्स के लिए पूछते हैं, तो मैथ्स के लिए आपके पास बुक होना चाहिए, या फिर किरण पब्लिकेशन ले लीजिए या फिर आर एस अग्रवाल ले लीजिए। प्रीवियस ईयर पेपर में बहुत चीज़ें रहती हैं, लेकिन आपको बेसिक अगर आपको किसी दिन पर्टिकुलर मैथ पढ़ना है, किसी टॉपिक वाइज पढ़ना है, तो आपके पास जो है किरण पब्लिकेशन या फिर आर एस अग्रवाल किसी में से कोई एक बुक आप ले लेते हैं, सफिशिएंट होगा। उसके बाद बात आती है करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स में कोई भी एक मंथली मैगजीन आपको फॉलो करना है, कोई भी, चाहे तो आप प्लेटफॉर्म का भी ले सकते हैं, दृष्टि का कई लोग लेते हैं, कई लोग अरिहंत पब्लिकेशन का लेते हैं, तो बहुत सी मैगजीन है तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आपको कई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो मंथली मैगजीन प्रोवाइड कराते हैं पीडीएफ के फॉर्म में, तो वो भी वहाँ से आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, ये सी बी टी टू में आता है। और इसमें बेसिकली होता क्या है कि जो आपने ट्वेल्थ में या टेंथ में, करीब टेंथ के ही मान के चलिए, टेंथ में आपने जो भी फिजिक्स के सिलेबस हैं, बायो के सिलेबस हैं, केमिस्ट्री के जो सिलेबस हैं, इस तरह के क्वेश्चन बने होते हैं, कुछ उसमें न्यूमेरिकल होते हैं और इस तरह के क्वेश्चन उसमें आते हैं। ये सी बी टी टू में ज़्यादातर इससे डिफिकल्ट क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन सी बी टी वन में भी आते हैं ऐसे क्वेश्चन।
तो आपको इसके लिए क्या करना होगा, प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन की बुक आप परचेज कर सकते हैं। उसके बाद से आता है पार्ट बी। पार्ट बी बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है। तो कोई भी आप अगर आपको ट्रेड चूज करते हैं, कोई भी आप अगर ट्रेड चूज करते हैं तो उसके लिए सिलेबस मोस्टली आपको फॉलो करना है। आईटीआई का जो सिलेबस है उसको फॉलो करना है, कोई अदर ब्रांच का सिलेबस नहीं फॉलो करना है। चाहे जो भी अगर आपने डिप्लोमा भी किया हो या फिर बीटेक किया हो तो वो सब आपको ध्यान नहीं देना है। सिर्फ आपके पास आईटीआई की आप बुक खरीद लीजिए उस ट्रेड की और उसी को आप पढ़ लीजिए, उसी में जो क्वेश्चन होते हैं उसको पढ़ लीजिए। उसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करना है। बस ये पॉइंट हो गया अभी। अब मैं बताता हूँ इसको पढ़ना कैसे है और किस तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप काम करना है।
तो ये वीडियो लंबा होने वाला है और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर एक एक स्टेप को आपको समझना है, कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, तो आप वीडियो के साथ बने रहिए।
इसके अलावा एक चीज़ और छूट रहा है, वो है इंजीनियरिंग ड्राइंग। इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए अभी से मुझे नहीं लगता इसको पढ़ने की ज़रूरत है। मैं जब पढ़ रहा था तो इंजीनियरिंग ड्राइंग का मेरा पूरा जो है चार से पाँच पन्ने का ही नोट्स बना था और उसी में से मैक्सिमम क्वेश्चन जो है पेपर में आ जाते हैं। तो इसमें बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है, मोस्टली मुझे लगता है सी बी टी टू में तीन क्वेश्चन से चार क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं। तीन क्वेश्चन ही मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं, इससे ज़्यादा बहुत हो सकता है किसी में चार क्वेश्चन पूछे जाएँ। और बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार मेरे में तो शायद एक आया था कि कोई भी लाइन है उसका जब डायमेंशन आप लिखते हैं तो जो एरो होता है इसमें ये रेशियो पूछा था एरो का। बाकी इसमें सिलेबस तो बहुत अच्छा है, काफ़ी डीप में भी पूछा जा सकता है, लेकिन आईटीआई लेवल का ही ये पेपर है। तो इंजीनियरिंग ड्राइंग जो है डिप्लोमा में भी पढ़ाया जाता है और जो बीटेक करते हैं उसमें भी इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ाया जाता है, लेकिन उसका सिलेबस अगर पूछ देगा तो आईटीआई वालों के साथ गलत हो जाएगा। तो आईटीआई के ही सिलेबस को ध्यान में रखते हुए बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। और जब आप सीबीटी वन क्लियर कर लेंगे, ये सी बी टी वन में इसका सिलेबस नहीं है इंजीनियरिंग ड्राइंग का, तो सी बी टी टू में मोस्टली ये सिलेबस है। तो जब आप C B T one clear कर लेंगे तो सी बी टी टू में आप इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए आप एक वीक में, मतलब एक हफ्ते के अंदर ही आप इसको चार पाँच पन्ने का ही नोट्स बनाएंगे और वो पूरा जो है इंजीनियरिंग ड्राइंग कवर हो जाएगा। तो इसके लिए अभी से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं बता देता हूँ कि सिलेबस में है, लेकिन अभी से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि आपको अगर तैयारी करनी है तो अभी स्टार्टिंग किस चीज़ से करना है ये मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ। पढ़ना तो सभी चीज़ें हैं, लेकिन कुछ लोग सोच नहीं पाते कहाँ से शुरुआत करें, क्या पढ़ना शुरू करें। तो हम लोग स्टार्ट कहाँ से करेंगे और धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको लोग को अपने आप में ही समझ में आने लगेगा कि कौन कौन सी चीज़ें और किताबें खरीद लेनी चाहिए और क्या क्या हमको इम्प्रूव करने के लिए कौन कौन सी चीज़ें और पढ़नी चाहिए। तो धीरे धीरे आपको पता भी चलता रहेगा। लेकिन आपको स्टार्ट कैसे करना है और बेसिक से कहाँ से स्टार्ट करना है, ये सब चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपने सिलेबस भी लिख लिया है और बुक भी कलेक्ट कर लिया है, जो बेसिक बुक हैं, जो ज़रूरी थोड़ा स्टार्टिंग के लिए जो जो बुक चाहिए वो कलेक्ट कर लिया आपने। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, uninstall useless app from your mobile. जो भी आपके मोबाइल में जो भी एप्लीकेशंस हैं जिसका आपके लिए यूज़ नहीं है उसको पहले आप अनइंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम जो है आप उसी में देते हैं। और मुझे लगता है कि जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं ऑन एवरेज अपने दिन का छः से सात घंटे अपने मोबाइल में यूज करते हैं। ये तो अनइंस्टॉल करना आपके ऊपर है, चाहे तो आप अनइंस्टॉल करिए चाहे नहीं करिए।
अब देखिए सबसे पहला क्या है कि आपको क्या करना है, शुरुआत में जब पढ़ाई स्टार्ट करनी है तो आपने प्रीवियस ईयर पेपर ख़रीदा है तो क्या करिए आप कम से कम सबसे पहले तीन या चार प्रीवियस ईयर पेपर देखिए, उसको सॉल्व करिए। कोई क्वेश्चन नहीं होता अगर पेपर में तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम आप तीन से चार प्रीवियस ईयर पेपर एक बार देखिए, नोट करिए, ध्यान दीजिए कि साइंस में कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, मैथ में किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, किस पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं जहाँ तक बताता हूँ अर्थमेटिक को जो है ज़्यादा इसमें फोकस किया जाता है। साइंस क्लास टेंथ का ही सिलेबस है, सिलेबस मैंने बता दिया है आपको कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे उसको लिख के रखना है। उसके बाद से बात आती है साइंस में न्यूमेरिकल भी आते हैं, तो न्यूमेरिकल क्या होता है कि चार पांच पेपर आप सॉल्व करेंगे तो हो सकता है कि साइंस में हर पेपर में एक या दो क्वेश्चन अगर न्यूमेरिकल है तो अच्छे खासे न्यूमेरिकल हैं, तो मतलब आपको पता चल जाएगा कि हर एक पेपर में एक दो क्वेश्चन साइंस से रिलेटेड जो जनरल साइंस है उसमें न्यूमेरिकल अच्छा आता है। उसके बाद से अगर मैं बात करूँ रीजनिंग का, रीजनिंग मेरे हिसाब से लगता है कुछ ज़्यादा खास नहीं रहता है, लेकिन फिर भी आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो आपको रीजनिंग भी पढ़ना है। तो रीजनिंग भी आप समझ जाएंगे कि बहुत डीप में नहीं रहता है, जैसे बैंक के पेपर आते हैं उसमें बहुत बड़े बड़े पैराग्राफ दिए रहते हैं, सीटिंग अरेंजमेंट बहुत बड़ा बड़ा दिया रहता है और उस तरह से क्वेश्चन आए और आपको जो है ज़्यादा समय लगे उसको सॉल्व करने में, इस तरह के क्वेश्चन इसमें फ़िलहाल नहीं आते हैं, सिंपल नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद से अब बात करते हैं मैथमेटिक हो गया, उसके बाद से जीके जनरल नॉलेज की अगर बात करें तो जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन हैं मुझे जहाँ तक लगता है Railway में हमेशा क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं, नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते हैं, कभी ना कभी उसके प्रीवियस ईयर पेपर में आए होंगे या फिर ग्रुप डी में भी आए होंगे, जेई में भी आए होंगे, इस तरह के क्वेश्चन उनके जीके के रिपीट होते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन रहते हैं और डाटा से डाटा बेस्ड भी जो क्वेश्चन होते हैं वो रहते हैं जीके क्वेश्चन। जब मैं कह रहा हूँ जब स्टार्टिंग करेंगे आप तो तीन चार पेपर पहले सॉल्व करना है आपको प्रीवियस ईयर का। उसके बाद से बात करते हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर अगर आप आज सॉल्व कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो उस समय के जो करंट अफेयर आए हैं आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि उस समय के अनुसार जो है वो करंट अफेयर दिया हुआ है, तो करंट अफेयर आपको स्किप करना है। अब करंट अफेयर अगर आप देखते हैं तो उसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि बुक से रिलेटेड पूछ रहा है क्या, या फिर राइटर से रिलेटेड कोई करंट इवेंट हुआ है, संशोधन हुआ है जो भी संविधान में, या फिर कोई बीमारी से रिलेटेड, कोई आविष्कार से रिलेटेड, नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड उस समय के, इस तरह के क्वेश्चन आपको तीन चार पेपर में देखने से आइडिया लगेगा कि क्या-क्या पॉइंट हमको करंट अफेयर में भी पढ़ना है। डिफेंस में क्या हो रहा है, कौन-कौन देशों के बीच जो युद्ध प्रयास अभ्यास होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपको नोट करके रखना है प्रीवियस ईयर पेपर देख के कि इसी आधार पे हमको पढ़ाई करनी है, ना ही हमें यूपीएससी की तैयारी करनी है, ना ही बहुत डीप में हमको जाना है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ बिना कोई बुक खोले आपको सबसे पहले प्रीवियस ईयर पेपर देखना है।
सबसे पहले मैंने लिखा है कि it will help you understand the level of paper, मतलब आपको पेपर का लेवल समझ में आ जाएगा कि कहाँ से तक जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। और मुझे हंड्रेड परसेंट पेपर नहीं सॉल्व करने हैं सिलेक्शन के लिए, मुझे टारगेट बना के चलना है कि मेरा टारगेट एट्टी परसेंट के आसपास रहना चाहिए, मतलब मैं अपना पेपर एट्टी परसेंट तक कंप्लीट कर ले जाऊँ, मुझसे गलती ना हो। लेकिन शुरुआत में आप हो सकता है फोर्टी परसेंट से स्टार्ट करें, क्योंकि फोर्टी परसेंट हो सकता है आपने प्रिपरेशन अभी स्टार्ट नहीं की है तो चालीस परसेंट ही पेपर आप सॉल्व कर पा रहे हैं एक बार में, लेकिन वो धीरे धीरे बढ़ेगा। उसके बाद से आप क्या करना है, दूसरा नंबर आपको क्या करना है, अब आपको वीकली टारगेट सेट करना है। अब वीकली टारगेट क्या होगा आपका, मैथ होगा, जीके होगा और साइंस होगा। मैथ में क्या करना है, आपको एक वीक में एक चैप्टर कंप्लीट करना है, क्योंकि अभी पेपर तो होने वाला नहीं है। जो लोग स्टार्टिंग से प्रिपरेशन कर रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। एक वीक में एक चैप्टर कंप्लीट करना है। कुछ लोग पहले पेपर दे चुके हैं, कुछ लोग ग्रुप डी का भी पेपर दे चुके हैं पहले, कुछ लोग पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनके लिए ये नियम नहीं लागू होता है। वो मैथ को जो है एक वीक में कम से कम कोशिश करिए दो से तीन चैप्टर कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि वो पहले से पढ़ चुके हैं। लेकिन जो लोग नहीं पढ़े हैं अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैथ को जो है आप क्या करिए, एक वीक में एक चैप्टर का ही टारगेट रखिए और उसको अच्छे से करिए। उसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो कर ले जाइए। दो बुक मैंने जो बताया है, चाहे आर एस अग्रवाल हो, किरण पब्लिकेशन हो, कोई लोग कोई लोग राकेश यादव का करते हैं जो तिहत्तर सौ प्लस बुक है, तो भी एस एस सी से रिलेटेड है, लेकिन जाहिर सी बात है क्वेश्चन बेसिकली वो इसी तरह से मेन रहते हैं। और इन तीनों बुक में से कोई भी आप परचेज कर सकते हैं, कोई एक एक चैप्टर उठा के आपको पढ़ना है। अब आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो यूट्यूब पे बहुत सी वीडियो हैं, बहुत से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हैं जो एक एक चैप्टर करके पढ़ाए हुए हैं, तो वहाँ से आप चाहें तो कवर कर सकते हैं। बाकी अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ जो भी I T I course complete किया है तो नॉर्मली क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे, लेकिन आप लोग ऑनलाइन यूट्यूब का चाहे किसी भी प्लेटफॉर्म का यूज ज़रूर करिए, जिससे क्या होता है ट्रिक भी आपको पता चलती रहती है, नए नए कॉन्सेप्ट आपको पता चलते रहते हैं। लेकिन सेट करना है आपको एक चैप्टर एक वीक में कंप्लीट करना है, और शुरुआत मोस्टली उसी से करिए जो चैप्टर आसान हो, जिस जिससे आप बोर ना हो। उसके बाद बात आती है जीके की। जीके के लिए आपके पास लूसेंट है ही, बाकी आप प्रीवियस ईयर पेपर रखे हैं, चाहे तो और भी अदर बुक रख सकते हैं, किरण पब्लिकेशन का भी बुक रख सकते हैं, बाकी प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन का भी आप चाहे तो बुक रख सकते हैं जीके का। उसमें क्या होता है कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन आए रहते हैं पैटर्न वाइज चैप्टर वाइज करके दिया रहता है कि हाँ ये ये क्वेश्चन आए हुए हैं, तो वो भी आप रख सकते हैं। बाकी अगर आप लूसेंट लेते हैं तो उसमें क्या करिए, आप दो सब्जेक्ट टारगेट करिए कि इस वीक में मुझे दो सब्जेक्ट कोई कवर करना है, और पूरा दो सब्जेक्ट नहीं कवर हो पाएगा, दो चैप्टर हर एक सब्जेक्ट का मुझे कवर करना है। मतलब अगर मैं हिस्ट्री लेता हूँ तो हिस्ट्री में क्या करूँगा मैं, इस वीक पूरा मैं एंशियंट हिस्ट्री पढ़ ले जाऊँगा, ठीक है। अब हो सकता है आधा ही पढ़ पाएँ या फिर पूरा पढ़ ले जाएँ आप, सिर्फ पढ़ना है आपको, नोट्स भी बनाना है। अब जो चीज़ें आपको याद रहती हैं उसको नोट्स नहीं बनाना है, और जो चीज़ें नहीं याद हो पाती हैं या फिर भूलने के लायक हों उसी का ही आप नोट्स बनाइए। उसके बाद से कोई दूसरा भी सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, जैसे जियोग्राफी ले सकते हैं। तो जियोग्राफी में आप चाहें तो कोई दो सब्जेक्ट, दो चैप्टर आप चूज करिए जो वीक में पढ़ने। ये बहुत बड़ा टारगेट मैं बता रहा हूँ, इतना आसान नहीं इसको कवर करना, लेकिन इसका अगर आप फिफ्टी परसेंट भी कवर करते हैं एक वीक में तो भी आप धीरे धीरे करते करते पेपर आने तक आप पूरा एकदम आराम से कंप्लीट कर ले जाएंगे। उसके बाद साइंस की बात आती है तो कोई एक सब्जेक्ट उठाना है, चाहे फिजिक्स, केमिस्ट्री, चाहे बायो, कोई भी एक सब्जेक्ट उठाइए, आपको कोई भी एक चैप्टर कंप्लीट करना है। मैं कह रहा हूँ सिर्फ एक चैप्टर। अगर आप एक चैप्टर भी कंप्लीट कर ले जाते हैं तो भी बहुत बड़ी बात है। लेकिन कुछ लोगों को लग रहा हो कि एक चैप्टर तो एक दो दिन में ही कंप्लीट हो जाएगा, तो ठीक है दो दिन में कंप्लीट हो जाएगा। आप उसको नोट्स बनाइए, आप वही चैप्टर जो है क्या करिए उस वीक रिवाइज करिए, उससे अलग अलग क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर में भी देखिए आ रहे हैं, या फिर ऑनलाइन जहाँ से आप टेस्ट सीरीज देते होंगे वहाँ पर भी देखिए उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी टेस्ट सीरीज हैं उसको कंप्लीट करिए। इससे क्या होगा कि एक ही चैप्टर अगर आप उठाते हैं तो उससे जितना डीप से डीप आप जा सकते हैं, चाहे तो यूट्यूब से आप भी उस चैप्टर को सर्च करके उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप कवर कर सकते हैं। तो लेकिन मैं कहता हूँ कि एक ही चैप्टर का टारगेट रखिए, अगर आपको कम लगता है तो आप बढ़ा सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मैथ, जीके और साइंस ये तीनों का जब एक वीक का टारगेट लेकर चलेंगे तो ये तीनों कवर करना भी एक वीक एक वीक में ज़्यादा लगेगा आपको। उसके बाद से आता है तीसरा पॉइंट, ये है ऑनलाइन टेस्ट आफ्टर थ्री वीक्स। मेरा कहने का मतलब आफ्टर थ्री वीक्स मैंने इसलिए लिखा है कि जब आप स्टार्टिंग करेंगे तो शुरू में ही आपको ऑनलाइन टेस्ट नहीं देना है। जहाँ तक मुझे लगता है सबसे पहले आप कुछ कुछ कम से कम जो है बीस परसेंट ही आप सिलेबस का कंप्लीट कर लीजिए, पढ़ लीजिए, उसके बाद से टेस्ट सीरीज दीजिए। वीकली टेस्ट आपको देना है सिर्फ, मतलब एक वीक में स्टार्टिंग जब आप कर रहे हैं तो एक वीक में एक ही टेस्ट दीजिए, जो कंप्लीट टेस्ट आपको देना है, जो सी बी टी वन के आधार पे हो, मतलब सी बी टी वन का ही टेस्ट आप दीजिए। और ये क्या होता है कि साठ मिनट में, एक घंटे में, और ये पचहत्तर क्वेश्चन होता है, तो इसको आपको एक घंटे में पचहत्तर क्वेश्चन करना है। तो कोशिश करिए कि पचहत्तर क्वेश्चन में कम से कम स्टार्टिंग जब आप करेंगे तो फोर्टी क्वेश्चन प्लस आप सही करने की कोशिश करिए। हो सकता है कई लोगों का पचास भी सही हो जाए, लेकिन धीरे धीरे ये बढ़ेगा। अब जिस इसमें जो गलतियाँ होती हैं उसको कैसे ऑनलाइन टेस्ट को एनालिसिस का कैसे किया जाता है, उससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है, तो वो अलग टॉपिक है, आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख लीजिएगा। लेकिन आपको तीन वीक में, मतलब तीन हफ्ते बाद जो है पहला टेस्ट देना है। आप चाहें तो पहले हफ्ते बाद भी दे सकते हैं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। लेकिन तीन वीक इसलिए मैंने कहा है कि तब तक आपका सिलेबस कुछ कंप्लीट हो जाएगा। फोर्थ नंबर पे आता है मंथली मैगजीन। ये करंट अफेयर्स के लिए है। कुछ लोग डेली का भी करंट अफेयर पढ़ते हैं, यूट्यूब से हो सकता है या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म से, चाहे कोई कोई भी ऑनलाइन साइट हो वहाँ से भी आप रीड कर सकते हैं। लेकिन मैं जहाँ तक फॉलो करता हूँ वो मंथली मैगजीन फॉलो करता हूँ, क्योंकि डेली करंट अफेयर देख के अपडेट रह पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन जब भी आप सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं, लोगों से बात करते हैं या फिर जो भी फेसबुक हो गया या फिर Instagram हो गया, वहाँ से आप कनेक्टेड रहते हैं तो अन न चाहे चाहते हुए भी कई करंट अफेयर आपके तैयार हो जाते हैं, क्योंकि वो सब न्यूज़ में रहते हैं और आप देखते हैं, चाहे टीवी के माध्यम से देखते हों, तो उससे करंट अफेयर आपके तैयार होते रहते हैं। लेकिन आप कोई भी एक मंथली मैगजीन आप ज़रूर रखिए, मतलब उसको लास्ट में कवर करिए महीने के, या फिर शुरू में भी कवर करिए, जो भी आपको पिछले महीने का कवर करना हो तो शुरू में आप कवर कर लीजिए। उसको आपको तीन से चार दिन में कंप्लीट करना है, ये सबसे बड़ी बात है। क्योंकि होता क्या है कि अगर मंथली मैगजीन आपने खरीद लिया, आपने दस पन्ने पढ़े, फिर उसको छोड़ दिया, फिर दस पन्ने पढ़ रहे हैं, तो इससे क्या होता है वो रिदम आपका नहीं बन पाता है और वो टूट जाता है फ्लो। तो क्या होता है कि आप अभी दस पन्ने जो पढ़ के आपने छोड़ा है, वो अगला दस पन्ने दस दिन बाद पढ़ रहे हैं, तो पिछला दस पन्ने एकदम बिल्कुल भूल जाता है। तो क्या करिए, कोशिश करिए कि एक बार जब आप बैठिए, मतलब तीन चार दिन में उसको दस दस पन्ने करके जो है, मैं मोस्टली मुझे लगता है कोई भी मैगजीन तीस से चालीस पन्ने से ज़्यादा नहीं होगा, और डेली दस पन्ने का ही टारगेट रखिए। हर एक लाइन उसकी इंपॉर्टेंट नहीं होती है, आपको शॉर्ट फॉर्म में नोट तैयार करने हैं, क्योंकि आपने जो प्रीवियस ईयर पेपर देखे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, बहुत डीप में नहीं जाना है, तो उसका हैंड रिटन नोट्स ज़रूर रखिए। और हर मंथ का कम से कम तीन से चार पन्ने का आपका, मैक्सिमम तीन से चार पन्ने का ही आपका करंट अफेयर्स का नोट्स बनेगा, लेकिन नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है मंथली मैगजीन का। तो ये आप मंथ के एंड में भी इसको कर सकते हैं, तीन से चार दिन का काम है, लेकिन इसको रिवीजन जरूर करना है। पांचवा पॉइंट है इंजीनियरिंग ड्राइंग, इसको अभी छोड़ के रखेंगे हम, क्योंकि आपको सबसे पहले सी बी टी वन क्लियर करना है, लेकिन आपको टारगेट सी बी टी टू का लेके चलना है। लेकिन सी बी टी टू के बीच में, मतलब सी बी टी वन और सी बी टी टू के बीच में बहुत ज़्यादा टाइम मिलता है जो इंजीनियरिंग ड्राइंग को कवर कर सकता है। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग को भी उस समय कवर किया जा सकता है। लेकिन बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग क्या है, वो आपका यही है जो जनरल साइंस आप पढ़ रहे हैं उसी को ही थोड़ा सा बढ़ा के दिया गया है, उसमें उसमें न्यूमेरिकल रहते हैं, तो मैं उसको वहाँ पे कवर कराऊंगा। मैं जब वैकेंसी आ जाएगी तो धीरे धीरे मैं हर एक चैप्टर को भी उसमें पढ़ाऊंगा मैं। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग पूछ रहे थे कि कहाँ से मैं स्टार्ट करूँ, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का कन्फ्यूजन यही रह रहा है कि जो लोग नए हैं और जिनका ड्रीम है और वो लोग आना चाहते हैं, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे हैं कि स्टार्ट कहाँ से करें। तो मैंने सोचा कि काफ़ी कम से कम एक वीडियो बनाया जाए जिससे आप कम से कम स्टार्ट कर दें, कौन-कौन सी बुक बेसिक जो चीज़ें हैं ज़रूरत हैं वो ख़रीद लीजिए और एक पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। धीरे धीरे आपका मन लगता जाएगा और आपकी तैयारी धीरे धीरे बेहतर होती जाएगी। अब उसके बाद से कुछ लोग आप ये भी कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं जैसे last week only for revision. मतलब क्या है कि मैं अगर कहूँ तो हर मंथ के लास्ट वीक जो होगा वो आप जितना भी इस मंथ में आपने पढ़ा है उसको रिवाइज करिए। कुछ लोग हो सकता है वीकली रिवाइज भी कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप लोग चाहें तो संडे को भी पूरा वीक में जो आपने पढ़ा है वो रिवाइज कर सकते हैं। मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छा है क्योंकि हर वीक के बाद अगर आप रिवाइज करते रहेंगे तो वो आपके दिमाग में ज़्यादा अच्छे से बना रहेगा। और मंथ के एंड में रिवाइज करेंगे तो होता क्या है कि बहुत ज़्यादा चीज़ें भूल जाएंगे और सिलेबस बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो रिवीजन करना उसका थोड़ा आसान नहीं रहेगा। तो आप कोशिश करिए कि जब आपका जिस दिन पढ़ने का मन ना हो तो आप उस दिन रिवाइज कर लीजिए। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स को रिवीजन बहुत ज़रूरी है करंट अफेयर का रिवीजन, क्योंकि होता क्या है, करंट अफेयर हमेशा नया ही होता है। जीके क्या होता है, कहीं ना कहीं आपने कभी ना कभी पढ़ा है, तो वो तीन बार चार बार आपने उसे पढ़ा है तो हो सकता है वो दिमाग से ना उतरे, लेकिन करंट अफेयर हर वक्त हर समय वो नया ही रहता है। तो इसका रिवीजन बहुत ज़रूरी है और इसका वेटेज भी ठीक ठाक रहता है और ये अच्छा स्कोर भी कर सकता है। तो करंट अफेयर का रिवीजन आप मंथली मैगजीन से जो बनाए नोट्स नोट्स का रिवीजन ज़रूर करिए आप। अब मैं बात करता हूँ जब एक महीने या डेढ़ महीने की प्रिपरेशन आपकी हो जाए, जो भी आपने ये स्टेप फॉलो किया है उसको जब पूरा कर लेते हैं आप, तो कोशिश करिए दो प्रीवियस ईयर पेपर एक वीक में सॉल्व करने का। जो भी सी बी टी वन का प्रीवियस ईयर पेपर आपने ख़रीदा है, कोशिश करिए कि सी बी टी वन का जो पेपर है वो आप एक वीक में दो सॉल्व करिए। किसी भी आप दो दिन के गैप पे आप कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका सिलेबस भी करीब करीब आपने ट्वेंटी परसेंट ही सिलेबस कंप्लीट किया, मुझे जहाँ तक लगता है कि बीस परसेंट आपने कंप्लीट किया। अब आप प्रीवियस ईयर पेपर देने लायक हो गए हैं, उसमें आपको करंट अफेयर पे ज़्यादा फोकस करना नहीं है, सिर्फ आपको जो भी जीके है, मैथ्स है, रीजनिंग है, उसको कवर करना है। रीजनिंग के लिए कोई भी आप बुक चाहें तो ले सकते हैं जो Railway से रिलेटेड हो, चाहे प्लेटफॉर्म की हो, चाहे अरिहंत पब्लिकेशन की हो, चाहे राकेश यादव पब्लिकेशन, जो भी हो, ये सब Railway से रिलेटेड बुक बनाते हैं, तो उसमें रीजनिंग का आप बुक ले सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है जब आप प्रीवियस ईयर पेपर देंगे तो उसमें रीजनिंग बहुत ही सफिशियंट है, आपने सिलेबस लिख के रखा है। अब चाहें तो आप सिलेबस लिख करके एक एक सिलेबस को यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं आप। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जब प्रिपरेशन आपकी एक महीने कंप्लीट हो जाए, एक या दो महीने, तो उसके बाद से आप कोशिश करिए कि एक या दो महीने बाद आप कम से कम वीक में दो ऑनलाइन टेस्ट दीजिए। और मुझे लगता है इसके बाद अब इसको बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। वीक में जब आप दो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़, जब जो भी आप टेस्ट सीरीज़ चाहें ज्वाइन कर सकते हैं, आप देते हैं सी बी टी वन को लेकर के, तो ये आपकी प्रिपरेशन को और स्ट्रांग बनाएगा। और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ बहुत बहुत ज़रूरी है। जो भी आप इसमें पढ़ रहे हैं, जो भी चीज़ें मैंने अभी बताया, उसमें कोई भी चीज़ें आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन आप टेस्ट सीरीज़ बिल्कुल मत स्किप करिए। यही आपका असली में मूल्यांकन करता है कि आपकी पढ़ाई या प्रिपरेशन कितनी स्ट्रांग हुई है। तो टेस्ट सीरीज़ आपको बढ़ाना ही बढ़ाना है। दो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ अगर आप वीक में देते हैं तो बहुत होता है, क्योंकि एक दिन में अगर आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ जब देते हैं एक दिन में, जिस दिन, तो उस दिन आपका पूरा दिन टेस्ट सीरीज़ देने और उसकी एनालिसिस करने में ही चला जाता है। और इसकी एनालिसिस ज़रूर करना है आपको, जिस जो भी क्वेश्चन इसमें से नहीं आते हैं वो आपको लिख के रखना है। इससे आपको ये पता चलेगा कि कम से कम पर्टिकुलर जो चैप्टर आपने पढ़ लिया है उसमें के क्वेश्चन अगर आपसे नहीं होते हैं, मतलब क्या है कि उसमें कुछ नया आपको जानने को मिल रहा है। अब लास्ट में एक बात और कहना है कि जो भी चीज़ें मैंने अभी बताया ये कम नहीं है, ये करेंगे आप तो आपका पूरा वीक या आपका पूरा मंथ जो है बिजी शेड्यूल में जाएगा। लेकिन कुछ लोग होंगे जो इतना भी नहीं करेंगे, मुझे पता है बहुत से लोग होंगे जो इतना भी नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत से लोग जो कमेंट सेक्शन में लिखते हैं मेरा ड्रीम है या फिर जो भी है, उसमें से बहुत से लोग हैं क्या होता है कि बस लिख के तुरंत स्किप करके फिर दूसरा वीडियो देखने लगते हैं। तो मुझे पता है कि कुछ ही लोग ये करेंगे।
हो सकता है आपका भी जो भी पढ़ाई का तरीका होगा वो भी बेहतर है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये जो मैंने बताया इसी तरह से पढ़ेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। आपका भी पढ़ाई का जो भी तरीका है आप उससे भी पढ़ाई करिए, उससे बेहतर रिजल्ट आ रहा है तो। लेकिन अगर जो लोग ये भी नहीं कर पा रहे हैं तो उनके लिए स्टार्टिंग क्या करनी है आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर लेकर के आइए, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करिए और यूट्यूब से जो भी पर्टिकुलर चैप्टर आपको पढ़ना है वो चैप्टर पढ़िए। बस यही दो काम करिए स्टार्टिंग में, बस ये भी मैं कर सकता हूँ। इसके अलावा जो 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 लोग और अच्छे से करना चाहते हैं जो मैंने बताया उसको फॉलो कर सकते हैं। जो लोग इतना नहीं करना चाहते हैं उनके लिए मैं यही कहूँगा वो सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर अभी ख़रीद के ला कर रख लीजिए और उसको डेली बाय डेली एक एक दो दो पेपर सॉल्व करते रहिए। जो क्वेश्चन नहीं आता है उसको यूट्यूब पे देखिए, वो चैप्टर आपका वीक है तो उसको यूट्यूब से पढ़िए। बस आपको यही करना है बस। बाकी जो लोग अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो मैंने जो भी ऊपर प्रोसीजर बताया उतना कोशिश करिए, क्योंकि वो भी चीज़ अगर आप करते हैं तो पूरा वीक भी आपका चला जाएगा आराम से, कम नहीं है वो, बहुत ही सफिशिएंट मैंने बताया उसमें। इसके अलावा कोई भी अगर आपकी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, चाहे तो आप Instagram पे The Student को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी चाहें तो आप मैसेज कर सकते हैं। आईडी है at the rate the student dot study. वहाँ पे बहुत से लोग जुड़े हुए हैं, वहाँ पे क्वेश्चन आंसर चलता रहता है और वहाँ पे मैं लाइव आता हूँ, लोगों से बात भी करता हूँ। तो आप चाहें तो Instagram पे मुझको फॉलो कर सकते हैं। Thank you, all the best.